हेलो बच्चों, कैसे हैं? UCI KARALA LIVE में आपका स्वागत है। आज हम फिर एक नई क्लास के साथ आपके सामने उपस्थित है। तो देखिए, आज phsyics में wave एंड मोशन वाला चैप्टर हम लोग करने वाले हैं। तो इसको देखो बेटा, इसमें आप पढ़ेंगे टाइम पीरियड, वेवलेंथ, फ्रिक्वेंसी और एम्पलीट्यूड। ये कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी होते हैं, इसमें पढ़ने की ज़रूरत है। जब वो समझेंगे तो उसके बाद हम आगे की बातें करेंगे। ठीक है बच्चों, तो हम आज शुरू करेंगे नया चैप्टर जिसे बोलते हैं wave एंड sound, तरंग एवं ध्वनि। ठीक है, तो इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी होते हैं, कुछ शब्दावलियाँ होते हैं। उस शब्दावली को हमें एक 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 करके क्या करना है, समझना है। उसके बाद फिर हम यहाँ पर और भी चीज़ें यहाँ पर समझेंगे। जैसे पहले आता है यहाँ पर टाइम पीरियड, जिसे बोलते हैं आवर्तकाल। क्या बोलते हैं? आवर्तकाल या टाइम पीरियड। तो आवर्त का मतलब समझ रहे हैं क्या होता है कि अगर कोई चीज़, कोई वस्तु अगर घूम करके अगर दोबारा अपनी जगह पर वापस आ जाती है तो उसे बोलते हैं आवर्त। क्या बोलते हैं? आवर्त। जैसे हम लोग स्कूल में जाते हैं तो पहला पीरियड हमारा चलता है, फिर दूसरा चलता है, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, और फिर आठवें पीरियड में हमारी छुट्टी हो जाती है। अगले दिन फिर वापस आते हैं, फिर पहला, दूसरा, तीसरा। तो इस तरीके से अगर कोई वस्तु एक जगह से चालू होती है और दोबारा किसी वस्तु पर जाती है और वहां से फिर वापस आती है तो उसको बोलते हैं टाइम पीरियड बोलते हैं। उसमें लगने वाले समय को हम क्या बोलते हैं? टाइम पीरियड बोलते हैं। तो इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे दैनिक जीवन में देखने को मिलते हैं, तो उसको आपको समझना पड़ेगा कि टाइम पीरियड क्या है। तो इसका एक फार्मूला होता है T is equal to two pi under root L upon G. तो L क्या है यहाँ पर? L क्या है? लंबाई है, जिसको हम लेंथ बोलते हैं, लेंथ है। और G क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स है, जिसे गुरुत्वाकर्षण बल बोलते हैं। तो इसको आप ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो अगर आप जैसे झूला देखते होंगे या कोई और चीज देखते होंगे तो वहां पर ये वाला फार्मूला रखता है T equal to two pi under root L upon G. इसका मतलब आप देखो, एक टाइम पीरियड को दिखाता हूं आपको। जैसे मान लो ये कोई ऊपर पिंड है और यहाँ पर उससे लटका हुआ एक रस्सी है, यहाँ पर ये कोई वस्तु है और ये अभी अपने टाइम पीरियड इसका क्या है? जीरो है। इसका मतलब t is equal to यहाँ पर क्या जीरो है। जब इसमें हम फोर्स लगाएंगे तो ये क्या होगा? ये घूम करके जो है बेटा यहाँ से यहाँ आ जाएगा, फिर जो है घूम करके यहाँ से यहाँ आ जाएगा, फिर घूम करके फिर यहाँ से यहाँ आ जाएगा।
तो यहाँ के बाद फिर ये दोबारा क्या होगा, फिर यहाँ आएगा, फिर मतलब इधर से आ जाएगा, फिर वापस घूम के यहाँ आ जाएगा, फिर घूम के यहाँ आ जाएगा। इसका मतलब अगर आप इसको देखोगे तो ये जो है, ये जो है जो आपका लट्टू ये लटका हुआ है, ये ऐसे का ऐसे क्या होगा, घूमता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आने में और यहाँ से लेकर यहाँ तक आने में जो समय लग रहा है वही उसका क्या होता है, टाइम पीरियड होता है। क्या होता है, टाइम पीरियड होता है। तो ये यहाँ से यहाँ तक ये जो रस्सी है इसकी लंबाई देखिए आप यहाँ पर, इसकी लंबाई जो है अलग अलग है। यहाँ से लेकर यहाँ इसकी लंबाई अलग है, फिर यहाँ से यहाँ लेकर के मान लो इसको लंबा कर देंगे तो इसकी लंबाई अलग हो जाएगी। तो अब आपको इसमें ये पढ़ना है कि अगर लंबाई बढ़ा दें तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, लंबाई कम कर दें तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, इसके लंबाई के परसेंटेज में कमी कर दें, परसेंटेज बढ़ा दें तो क्या असर पड़ेगा। यही सारी चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और इससे सीधा सवाल आता है कि अगर मान लीजिए कोई पेंडुलम है, उसकी लंबाई में 20% या 16% की लंबाई बढ़ा दिया जाए तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, 36 गुना लंबाई बढ़ा दी जाए तो उसके टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, या उनचास गुना लंबाई बढ़ा दिया जाए तो उसके टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, या क्या होगा, 4 गुना बढ़ जाएगा, 6 गुना बढ़ जाएगा, 8 गुना बढ़ जाएगा। यही सारी चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ते हैं और इसी से सवाल हमारा सीधा आता है, ठीक है। तो टाइम पीरियड आपको समझ में आ गया कि कोई वस्तु एक चक्कर लगाने में जितना समय लेता है, जितना टाइम लेता है, वही उसका टाइम पीरियड या आवर्तकाल होता है, ठीक है। तो any object taking one vibration per second, मतलब जो समय लेता है एक वाइब्रेशन करने में वही उसका टाइम पीरियड या आवर्तकाल होता है। तो इसको हम फार्मूले के आधार पर देखते हैं और किस किस फैक्टर पर टाइम पीरियड बढ़ता है और घटता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आप, ये फार्मूला हमने लिखा है यहाँ पर T is equal to two pi under root L upon G, ये फार्मूला यहाँ पर इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर तो टाइम पीरियड का लंबाई से लंबाई से सीधा संबंध होता है। पहला पॉइंट इसमें आता है कि अगर लंबाई बढ़ेगा तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जैसे रस्सी की लंबाई है, अगर उसको बढ़ा देंगे तो टाइम पीरियड क्या होगा, आवर्तकाल बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब ये सीधा संबंध होता है। T directly proportional to L, L क्या है बेटा, लंबाई है, किसकी, उस रस्सी की लंबाई है, और T क्या है, टाइम पीरियड है। दूसरा क्या है, T जो होता है, T जो है जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, गुरुत्वाकर्षण बल है, उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है या।
इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इसका मतलब टाइम पीरियड बढ़ेगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स कम हो जाएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा तो ये कम हो जाएगा। तो इसका उल्टा संबंध होता है और इसका सीधा संबंध होता है। सीधा संबंध को क्या बोलते हैं? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोलते हैं और इसको इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोलते हैं। ठीक है, तो ये उल्टा संबंध बोलो चाहे इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोलिए, ये बात एक ही है। अब, अब आपसे सवाल पूछते हैं कि एक पेंडुलम है, घड़ी के स-, सर्दी के समय उसका टाइम पीरियड बढ़ जाता है कि घट जाता है कि समान रहता है। तो इस तरीके के सवाल जो आते हैं वो हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, क्योंकि वेव्स में ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। ठीक है, तो टाइम पीरियड का यूनिट क्या होता है? टाइम पीरियड आवर्तकाल का जो यूनिट या इकाई है वो क्या होता है? वो सेकंड होता है। तो इसकी यूनिट क्या होती है? यूनिट या इकाई क्या होती है? सेकंड होती है। तो बात समझ में आ गई टाइम पीरियड क्या है। तो अब इसके कुछ सवाल मैं आपको बोल रहा हूँ, आप इसको नोट करिए कि अगर, अगर इसकी लंबाई बढ़ जाए या घट जाए तो इस पर क्या असर पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए इसकी लंबाई बढ़ाने पर इसके टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा। तो एक सवाल है यहाँ पर कि अगर पेंडुलम है, इसके लंबाई में 16 गुना बढ़ा दिया जाए, क्या बढ़ा दिया जाए? 16 गुना। इसका मतलब इसके लेंथ, लेंथ जो है 16 गुना बढ़ा दिया जाए, बढ़ा दिया जाए तो टाइम पीरियड क्या होगा? तो टाइम पीरियड क्या होगा ये आपको बताना है। टाइम पीरियड क्या होगा? तो यहाँ पर लिखेंगे 4 गुना, इसका मतलब 4 टाइम्स बढ़ जाएगा। दूसरा है 8 गुना या 8 गुना बढ़ जाएगा, या 10 गुना बढ़ जाएगा, या जो है 2 गुना 2 टाइम्स बढ़ जाएगा। तो आप सवाल देखिए, बहुत फेमस सवाल है ये कि अगर टाइम मतलब कि कोई पेंडुलम है, वो पेंडुलम में उसकी लंबाई को, रस्सी की लंबाई को 16 गुना बढ़ा दिया जाए तो टाइम पीरियड कितने गुना बढ़ जाएगा? टाइम पीरियड कितने गुना बढ़ जाएगा? तो इसका एक ही कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखना है। अगर यहाँ 16 गुना बोला जा रहा है और लंबाई जो है 4 गुना है, तो आपने देखा था ना यहाँ फॉर्मूले में, फॉर्मूले में क्या देखा आपने कि T is equal to under root two pi under root L upon G. तो अगर ये 16 गुना बढ़ा दिया जाएगा तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? बाहर 4 गुना हो जाएगा, चूंकि उसी के स्क्वायर में उसका बढ़ेगा। ठीक है, तो अगर लंबाई 16 गुना बढ़ाया जाएगा तो टाइम पीरियड 4 गुना बढ़ जाएगा। ठीक, दूसरा सवाल है इसी में कि अगर इसको 36 गुना बढ़ा दिया जाए, मतलब छत्तीस गुना मतलब छत्तीस टाइम बढ़ा दिया जाए तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा? तो टाइम पीरियड या आवर्त काल पर क्या असर पड़ेगा? तो तो वही लिखना है T equal to under root L upon G तो वही उसी का स्क्वायर हो जाएगा तो छत्तीस का क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट? छत्तीस का हो जाएगा छह गुना, इसका मतलब हो जाएगा सिक्स टाइम्स, तो ये छह गुना हो जाएगा। तो आप ध्यान रखना जो भी लिखा है उसी का स्क्वायर कर, स्क्वायर रूट कर देना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन वन हो गया, ये क्वेश्चन टू हो गया। क्वेश्चन थ्री में कि अगर 25 गुना लंबाई बढ़ा दी जाए, 25 टाइम्स जो है इसकी लेंथ बढ़ा दी जाए, लेंथ जो है इंक्रीज कर दी जाए, तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा? टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा? 25 टाइम्स लेंथ इसका इंक्रीज कर दिया जाए तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा? तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव टाइम्स। कितना हो जाएगा? फाइव टाइम्स। आपको कहाँ से निकल के आएगा? इसी फॉर्मूले से निकल के आएगा, T is equal to under root L, ठीक है। तो बढ़ेगा दोनों, टाइम पीरियड भी बढ़ेगा, लंबाई बढ़ाओगे तो टाइम पीरियड भी बढ़ जाएगा, लेकिन उसके स्क्वायर और स्क्वायर रूट में आएगा, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन चार है, अगर फोर टाइम्स बढ़ा दिया जाए इसकी लेंथ, जो पेंडुलम है उसकी लेंथ को चार गुना बढ़ा दिया जाए, टाइम्स इसकी लेंथ को क्या कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा? तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा तो आप बताइए। तो इसका हो जाएगा चार का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, तो टू टाइम्स बढ़ जाएगा। इस बात को हमेशा के लिए याद कर लो कि 36 गुना 16 गुना बढ़ाने पर चार गुना बढ़ेगा, 36 गुना बढ़ाने पर छह गुना बढ़ेगा, और 25 गुना अगर लेंथ बढ़ा देंगे, 50 25 टाइम बढ़ा तो पाँच गुना उसका टाइम पीरियड बढ़ जाएगा। चार गुना करने पर इसमें क्या हो जाएगा, दो गुना या दो टू टाइम्स इसके क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, ठीक है। ये तो हम लंबाई की बात कर रहे हैं कि अगर लंबाई बढ़ाने पर टाइम पीरियड कितने परसेंट बढ़ेगा। अब इसमें दूसरा सवाल आता है कि अगर इसका परसेंटेज बढ़ा दिया जाए, जैसे कहा जाए कि कोई टाइम पेंडुलम है या कोई झूला है, जैसे झूला झूलते हैं ना हम लोग, तो झूला अगर झूलने में क्या होगा कि अगर उसके लंबाई में परसेंटेज बढ़ा दिया जाए, जितना लंबा है वो झूला, रस्सी का लंबाई, उसमें अगर कुछ परसेंटेज बढ़ा दिया जाए तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा। अभी हम लंबाई बढ़ा रहे थे टाइम्स करके, अब इसके परसेंटेज में क्या करना है कि इतने परसेंट लंबाई बढ़ा देने पर टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा। तो दो तरह के सवाल यहाँ बनते हैं, इसको हमेशा के लिए ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट इसमें देखते हैं कि कि अगर झूले की लंबाई में चार परसेंट की वृद्धि कर दी जाए तो टाइम पीरियड क्या असर पड़ेगा? तो सवाल लिखे यहाँ पर, कितने परसेंट? चार परसेंट लेंथ में क्या कर दिया जाए, चार परसेंट लेंथ क्या कर दिया जाए, इंक्रीज कर दिया जाए। वहां लंबाई बढ़ा रहे थे लेकिन यहाँ लंबाई में परसेंटेज जोड़ देंगे। फोर परसेंट लेंथ इंक्रीज कर देने पर टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? तो इसका एक ही कॉन्सेप्ट है, उसका आधा हो जाएगा। बढ़ेगा तो लेकिन उसका आधा हो जाएगा। जैसे चार गुना चार परसेंट बढ़ाएंगे तो चार परसेंट में कितना हो जाएगा, टाइम पीरियड जो है आपका दो गुना बढ़ जाएगा। कितने गुना? तो चार का कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, टू टाइम्स टाइम पीरियड जो है दो दो गुना बढ़ जाएगा, टू टाइम्स क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक, तो जितना कहा जाए परसेंटेज में उसका आधा कर देंगे, उसका लेंथ क्या, उसका टाइम पीरियड उसी हिसाब से बढ़ जाएगा। ठीक है, तो जैसे हम आपसे एक सवाल कहें कि इसमें अगला सवाल है तीन परसेंट, तीन परसेंट लेंथ बढ़ा दी जाए, तीन परसेंट लेंथ क्या कर दिया जाए, इंक्रीज कर दिया जाए, तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, इसी को देख करके बताइए। तो तीन परसेंट बढ़ाने पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर one point five percent, one point five times क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड आपका बढ़ जाएगा। ठीक है, तो जितना दिया रहेगा उसी का आधा कर देना है। अभी लंबाई में क्या था, जितना हमने दिया था उसका स्क्वायर रूट कर दिया तो उसको जो है उस हिसाब से कर देंगे। जैसे मान लो यहाँ कहा जाए fifty percent, fifty percent length, fifty percent length को इंक्रीज कर दिया जाए तो टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, तो फिफ्टी परसेंट का आधा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, तो पच्चीस गुना ट्वेंटी फाइव टाइम्स क्या होगा, इसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा। ठीक है, तो परसेंटेज में इतना आपको ध्यान रखना, तो हमेशा जितना होगा उसी का आधा हो जाएगा। ठीक है, तो हम आपसे एक सवाल पूछते हैं कि जैसे पेंडुलम होता है, पेंडुलम गर्मी में पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है और लंबाई बढ़ जाएगी तो उस पर क्या असर पड़ेगा और टाइम पीरियड पर क्या असर पड़ेगा, घड़ी सुस्त हो जाएगी या घड़ी तेज हो जाएगी। तो आप देखो यहाँ पर कि यहाँ लिखेंगे क्लॉक, यहाँ लिखेंगे घड़ी, पेंडुलम वाली घड़ी होती है तो वो किसका बना होता है, मेटल का बना होता है जो घूमता रहता है ऐसे। यहाँ पर देखो आप ऐसे।
ये है पेंडुलम, और ये पेंडुलम इधर उधर ऐसे ऐसे भागता रहता है इधर उधर, इसी को हम टाइम पीरियड कहते हैं। अब इस पर क्या असर पड़ेगा, गर्मी का समय आ जाए तो सर्दी का क्या समय आ जाए तो क्या होगा। देखो तो क्लॉक है, पेंडुलम है, और ये पेंडुलम कब लिया हमने, पेंडुलम कब लिया हमने, गर्मी का समय है। तो पहली कंडीशन है कि गर्मी है, समर का सीजन है, तो गर्मी के दिनों में क्या होगा, गर्मी के दिनों में देखते होंगे जितने भी मेटल्स होते हैं या वायर्स होते हैं उसकी लंबाई बढ़ जाती है। तो लंबाई बढ़ने पर टाइम पीरियड आपने देखा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो गर्मी के दिनों में क्या होगा, टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, टाइम पीरियड क्या होगा, बढ़ जाएगा। टाइम पीरियड क्या होगा, मैं एरो का निशान ऐसे लगा रहा हूं, इसका मतलब ये इंक्रीज हो जाएगा, ये बढ़ जाएगा टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड बढ़ेगा तो चूंकि लंबाई क्या होगी, बढ़ जाएगी, लंबाई बढ़ जाएगी, लेंथ भी क्या हो जाएगी, लेंथ जो है इंक्रीज हो जाएगी। गर्मी का समय है। अब घड़ी क्या हो जाएगी, सुस्त हो जाएगी कि फास्ट हो जाएगी, समय बढ़ेगा कि घट जाएगा, तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, टाइम, टाइम या समय, टाइम या समय क्या होगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। तो घड़ी क्या हो जाएगी, सुस्त हो जाएगी या तेज हो जाएगी। तो यहाँ पर देखेंगे जो घड़ी है, जो घड़ी है हमारी वो क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। स्लो मतलब सुस्त हो जाएगी, ठीक, सुस्त हो जाएगी। तो देखो दो कंडीशन हो गई कि गर्मी के दिन में जो पेंडुलम होता है, तो गर्मी का दिन है, जितनी धातुएं होती हैं गर्मी के दिन में बढ़ेंगी और बढ़ने के बाद उसकी लंबाई बढ़ेगी तो टाइम पीरियड क्या होगा, बढ़ जाएगा, इसका मतलब समय बढ़ जाएगा क्योंकि उसकी लंबाई बढ़ जाएगी, लेंथ इंक्रीज हो जाएगा। और घड़ी क्या हो जाएगी, सुस्त हो जाएगी। घड़ी जो है आपकी क्या हो जाएगी, सुस्त हो जाएगी। और घड़ी सुस्त हो जाएगी, ये कंडीशन आपको देना। तो आपसे सवाल आएगा कि पेंडुलम गर्मी के समय उसकी घड़ी सुस्त हो जाएगी, तेज हो जाएगी या समान रहेगी या पहले घट जाएगी या बढ़ जाएगी। तो चार ऑप्शन रहेगा। तो जो पेंडुलम होता है गर्मी के समय टाइम पीरियड बढ़ेगा, लंबाई बढ़ेगी और घड़ी क्या होगी, सुस्त हो जाएगी। ठीक, बात समझ में आ गई। तो टाइम पीरियड से रिलेटेड जितने भी सवाल है वो सब इसी में आ जाएंगे। बढ़ जाएगा, घट जाएगा, कितने गुना बढ़ेगा, कितने गुना घटेगा, ये देख लेना। तो अगला बात करते हैं इसमें कि ये तो समर की बात हो गई। अगली बात करते हैं दूसरा, सर्दी में। सर्दी में क्या होगा? सर्दी मतलब विंटर में। विंटर में क्या हो जाएगा? इसी का उल्टा हो जाएगा। तो आप जानते हैं सर्दी के समय क्या हो जाएगा? सर्दी के समय जो, जो पेंडुलम है इसकी लंबाई थोड़ा सा क्या हो जाएगी, पहले से कम हो जाएगी। तो क्योंकि जो धातुएं होती हैं सिकुड़ जाएंगी, गर्मी में तो फैल जाएंगी, लंबी हो जाएगी, सर्दी में क्या हो जाएगा, सिकुड़ जाएगा। और सिकुड़ जाएगा तो टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड कम हो जाएगा। इसका मतलब जल्दी जल्दी उसमें जो है पेंडुलम घूमने लगेगा। तो पहला लिखिए टाइम पीरियड, टाइम पीरियड आपका क्या होगा, घट जाएगा, टाइम पीरियड घट जाएगा। ठीक है। दूसरी बात क्या है, इसकी लंबाई क्या होगी, लंबाई देख रहे हैं कम हो जाएगी सर्दी में। लेंथ जो है पेंडुलम की क्या हो जाएगी, लंबाई वो क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तीसरी बात है घड़ी सुस्त हो जाएगी या तेज हो जाएगी। तो घड़ी जो है इस कंडीशन में क्या हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी, बहुत फास्ट हो जाएगी, तेज हो जाएगी। ठीक, दो बात समझना है आपको, गर्मी वाली कंडीशन में और सर्दी वाली में। ठीक है, तो दोनों में देखिए टाइम पीरियड वहां बढ़ जाएगा, समय बढ़ जाएगा, तो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, इसका मतलब क्या होगा, समय यहाँ पर समय घट जाएगा, समय घट जाएगा। ठीक, ये कंडीशन यहाँ पर पैदा होगी। तो अगली कंडीशन ये है कि अगर मान लो हम किसी झूला पे बैठे हुए हैं, अचानक हमारे बगल में कोई लड़का या लड़की आके बैठ जाए, तो झूले के आवर्त काल पर क्या असर पड़ेगा। या पहले हम झूले पर बैठे हुए हैं, झूला चल रहा है, अब हम बैठे बैठे क्या हो गए, खड़े हो गए, तो झूले के आवर्त काल पर क्या असर पड़ेगा, ये आप देखें। देखें झूला उला आपने सबने झूला होगा, तो झूला झूलते समय देखें, जैसे हम झूला झूल रहे हैं, उसके बगल में कोई लड़का कोई लड़की आगे बैठ गई, और बैठने के बाद क्या है, वो झूलने लगे, तो उसकी लंबाई बढ़ेगी या घटेगी, कैसे होगा, तो इसको हम इसके बाद करने वाले हैं। तो इसमें देखिए आप नोट करिए इसको एक बार, तो फिर हम इसको आगे बढ़ते हैं इसमें। तो देखिए जो झूला होता है उसका जो मतलब सेंटर ऑफ मास होता है उसको हम यहाँ से लेते हैं, नाभि से। अभी मान लीजिए अगर हम बैठ जाए, बैठे हुए हैं झूला, यहाँ पर देखो आप, इसको देख के आप बताओ, ये है झूला।
और इस झूले की लंबाई है, ये इसकी लेंथ है, लंबाई है, ठीक। और इस पर जो है, इस पर कोई लड़का है, वो लड़का जो है क्या है, अभी खड़ा है। तो खड़ा होगा तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ से निकालोगे आप? सेंटर ऑफ मास यहाँ से निकालोगे। कहाँ से निकालोगे? यहाँ से। तो यहाँ से इसकी लंबाई को नापा जाएगा, ठीक। तभी ये लड़का क्या है, खड़ा है। बाद में क्या हुआ, ये कह रहा है कि अगर वो लड़का जो है क्या हो जाए, लंबाई तो देखो झूले की जो लंबाई है रस्सी की वो तो सेम है, लेकिन वो लड़का क्या हो गया, अब खड़ा है, यहाँ पर क्या है, स्टैंडिंग पोजीशन पर है, यहाँ है स्टैंडिंग पोजीशन पर है। अब इसमें क्या हो गया, लड़का बैठ जाएगा। लड़का जब बैठ जाएगा तो ये लड़का जो है थोड़ा सा क्या होगा, नीचे आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मेरा सेंटर ऑफ मास यहाँ है, लेकिन मैं अगर यहाँ से बैठ जाऊंगा, बैठ जाऊंगा तो मेरी लंबाई क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो बैठने पर क्या होगा, बैठने पर ये लड़का क्या होगा, ये लड़का जो है थोड़ा नीचे आ जाएगा और इसका सेंटर ऑफ मास, इसका सेंटर ऑफ मास जो द्रव्यमान वो यहाँ आ जाएगा, क्योंकि बैठ जाएगा ये यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे बैठ जाएगा। तो बैठने के बाद ये यहाँ पर आ जाएगा, तो इसकी लंबाई क्या हो जाएगी, लंबाई बढ़ जाएगी। जैसे मैं झूला मेरे ऊपर है, यहाँ पर है, उसका लंबाई यहाँ पर है, मैं यहाँ खड़ा हूँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की उसकी लंबाई सेंटर ऑफ मास नापा जाएगा। लेकिन जैसे ही मैं बैठ जाऊंगा, झूला तो वही है, लेकिन मेरे बैठने की लंबाई क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो लंबाई बढ़ने पर क्या होगा, वही वाला फॉर्मूला लगेगा जो पहले लगा। तो ये सिटिंग पोजीशन पर है, ये सिटिंग है, ये बैठा हुआ है। तो खड़े होने पर और बैठने पर क्या असर पड़ेगा, इसको आप नोट करिए यहाँ पर कि अगर कोई लड़का है, सवाल सुनिए एक बार, कि अगर कोई लड़का है या लड़की है झूले पर खड़ी है और अचानक बैठ जाती है तो लंबाई बढ़ जाएगी, टाइम पीरियड बढ़ जाएगा और झूला सुस्त हो जाएगा। तो इस केस में देखिए कि यदि, यदि कोई लड़के, कोई लड़की या लड़का क्या है, अबे खड़ा हुआ है, क्या है, खड़ा है, खड़ा है और अचानक, और अचानक क्या हो गया, ये अचानक बैठ जाती है, क्या हो जाती है, बैठ जाता है, बैठ जाता है, तो उसके झूले पर और टाइम पीरियड पर और समय पर क्या असर पड़ेगा? तो बैठ जाता है तो क्या होगा, क्या होगा?
ये है सवाल हमारा। अब इसका जवाब देखो आप, जब वो अभी खड़ा था बैठ जाएगा तो बैठने पर क्या होगा, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड क्या होगा, वो बढ़ जाएगा, टाइम पीरियड बढ़ जाएगा पहला। दूसरा क्या होगा, झूले की लंबाई, जो झूला है झूले की लंबाई बढ़ जाएगी, झूले की लंबाई बढ़ जाएगी, क्योंकि बैठने पर सेंटर ऑफ मास कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, तो लंबाई बढ़ जाएगी, लंबाई बढ़ जाएगी, झूले की लंबाई बढ़ जाएगी। और तीसरा क्या होगा, झूला तेज हो जाएगा या सुस्त हो जाएगा, तो झूला जो है आपका क्या हो जाएगा, सुस्त हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सुस्त हो जाएगा। आपको कहानी समझ में आया कि अगर कोई लड़की है या लड़का है किसी झूले पर खड़ा है, झूल रहा है, अचानक अगर वो बैठ जाता है या बैठ जाती है तो उसके टाइम पीरियड उसका बढ़ जाएगा, क्योंकि झूले की लंबाई बढ़ जाएगी, क्योंकि सेंटर ऑफ मास नीचे की तरफ चला जाएगा और टाइम पीरियड बढ़ेगा, झूला सुस्त हो जाएगा, झूला धीरे धीरे चलने लगेगा। जैसे देखो मेरा हाथ है यहाँ पर, अगर मेरे हाथ में कोई चीज़ है, अगर मैं इसको अगर ऐसे लिया हूँ तो इसकी लंबाई यहाँ से यहाँ तक के बीच ही होगी, तो ये जो है क्या होगा, इसकी लंबाई अभी कम है तो टाइम पीरियड क्या होगा इसका, बहुत कम होगा, झूला बहुत तेज़ी से चलेगा। लेकिन अगर इसी को हम नीचे की तरफ कर दें तो लंबाई क्या हो जाएगी, यहाँ से बढ़ जाएगी और इसका टाइम पीरियड क्या होगा, बढ़ जाएगा। टाइम पीरियड बढ़ेगा तो झूला क्या होगा, सुस्त हो जाएगा। ठीक है, तो बात समझ में आ गई। तो ये टाइम पीरियड से रिलेटेड जितने भी सवाल हैं ये हम कर लिया। एक इसमें और देखते हैं हम कि अगर कोई इसके बगल में और कोई आ जाए, ठीक है, यदि लड़की, अगली कहानी ये है, यदि यदि कोई लड़की यदि कोई लड़की किसी झूले पर बैठी है और झूला चल रहा है और अचानक वो खड़ी हो जाती है तो क्या असर पड़ेगा। यदि कोई लड़की झूले पर बैठी है, झूले पर बैठी है, झूले पर बैठी है, अचानक खड़ी हो जाती है, अचानक खड़े हो जाती है, तो खड़े हो जाती है तो टाइम पीरियड और उसके झूले पर क्या असर पड़ेगा। तो देखो अभी मान लीजिए ये लड़की है, अब ये लड़की क्या है, झूले पर अभी बैठी है, तो बैठने पर इसका टाइम पीरियड क्या होगा, कुछ अलग होगा, लेकिन जैसे ही खड़ी हो जाएगी इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ आ जाएगा। अभी ये बैठी थी, बैठने के बाद खड़ी हो गई, तो खड़े होने पर उसकी लंबाई क्या होगी, कम हो जाएगी। तो यहाँ पर यहाँ लिखो आप, इसकी लंबाई जो है क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, लंबाई कम हो जाएगी, लंबाई कम हो जाएगी, पहली बात। दूसरा है टाइम पीरियड, टाइम पीरियड या आवर्त काल क्या होगा, वो भी कम हो जाएगा, कम हो जाएगा। और झूला जो है क्या होगा, बहुत फास्ट हो जाएगा। तो झूला जो पहले वाले में था सुस्त हो जाएगा, तो झूला यहाँ पर क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा, तेज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे केस हो गए। टाइम पीरियड में अगर लंबाई बढ़ाएंगे, उसका जो है गर्मी में अगर ले जाएंगे, सर्दी में ले जाएंगे, तो उस पर क्या असर पड़ेगा। इससे अलावा कोई सवाल नहीं आता, बस बाकी यही आता है कि T is equal to two pi under root L upon J, ये टाइम पीरियड है। चूंकि हम wave वाले चैप्टर में टाइम पीरियड बढ़ेगा, टाइम पीरियड घटेगा, कैसे होता है इस पर आपने सर्दी में क्या असर पड़ेगा, गर्मी में क्या असर पड़ेगा, बारिश में क्या असर पड़ेगा, ये मौसम के हिसाब से इस पर असर पड़ता है। इसलिए इसको बात को आपको ध्यान देना है कि कितने गुना बढ़ जाएगा, कितने गुना घट जाएगा, ये सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। इसके बाद हम इसमें आते हैं फ्रिक्वेंसी पर कि फ्रिक्वेंसी क्या चीज होती है, जिसे हम बोलते हैं आवृत्ति। देखो आप यहाँ पर फ्रिक्वेंसी आगे लिखते हैं फ्रिक्वेंसी, या इसको हम बोलते हैं आवृत्ति। फ्रिक्वेंसी को हम एन से दिखाते हैं। और फ्रिक्वेंसी क्या होते हैं, कोई भी वस्तु एक सेकंड में जितना वाइब्रेशन या जितना कंपन करती है उसे उस वस्तु का फ्रिक्वेंसी या आवृत्ति कहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मच्छर है, एक सेकंड में अगर वो सौ बार अगर ऐसे ऐसे कंपन करता है तो बोलेंगे उसकी फ्रिक्वेंसी सौ है। कोई मक्खी है, अगर एक सेकंड में वो पचास बार अगर वाइब्रेशन करते हैं, उसके पंख या जो भी उसके एंटीना वगैरह होते हैं करते हैं, तो उसको बोलेंगे उसकी फ्रिक्वेंसी पचास है। तो एक सेकंड में जितना कंपन करता है कोई वस्तु, वही उसकी क्या होती है, आवृत्ति होती है या फ्रिक्वेंसी होती है, ठीक है। तो उसको हम किससे दिखाते हैं, एन से दिखाते हैं। और n is equal to one upon T, ये फॉर्मूला होता है। एन क्या है, फ्रीक्वेंसी है, टी क्या है, टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड का फ्रीक्वेंसी से उल्टा संबंध होता है। कैसा संबंध होता है? उल्टा। इसका मतलब, इसका मतलब होता है कि अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो टाइम पीरियड घट जाएगा। कैसे देखो, जैसे ये मार्कर है, अगर ये एक सेकंड में मान लीजिए 20 बार ऐसे आया गया तो आने जाने को ही क्या बोलते हैं? टाइम पीरियड बोलते हैं, जिसको टी से दिखाते हैं। और जो कंपन है, वाइब्रेशन है, उसको फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो अगर मान लीजिए धीरे धीरे आ रहा है तो समय ज्यादा लग रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम है, लेकिन अगर बहुत तेजी से आएगा तो समय कम लग रहा है, फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। तो फ्रीक्वेंसी का टाइम पीरियड से कैसा संबंध होता है? उल्टा संबंध होता है। इसकी आवृत्ति क्या होती है? इसको हम हर्ट्ज से लिखते हैं, हर्ट्ज। क्या लिखते हैं? हर्ट्ज। तो ये बात आपको याद रखना है कि आवृत्ति की यूनिट क्या होते हैं? हर्ट्ज होते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है? N equal to one upon T. T क्या है यहाँ पर? टाइम पीरियड है या आवर्तकाल है, इसको बोलते हैं टाइम पीरियड, टाइम पीरियड या आवर्तकाल। तो आवर्तकाल का फ्रीक्वेंसी या आवृत्ति से कैसा संबंध होता है बेटा? उल्टा संबंध होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, अभी इसकी जरूरत पड़ेगी। हम जैसे जैसे आगे की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे यहाँ पर कि बोलेंगे फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है, फ्रीक्वेंसी घट रहा है, तो आपको समझना पड़ेगा कि फ्रीक्वेंसी बढ़ने पर और आवर्तकाल में क्या असर पड़ता है। ठीक है, तो इसके बाद हम आते हैं इसमें। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, तो पहला हमारा टाइम पीरियड हो गया, दूसरा हमारा फ्रीक्वेंसी हो गया, तीसरी बात आती है जिसको बोलते हैं wave लेंथ या तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। तो wave लेंथ क्या है? देखो, wave, wave लेंथ या तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य इसको हम लैम्डा से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं? लैम्डा। इसको हम लैम्डा बोलते हैं, लैम्डा। तो लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं तरंग दैर्ध्य को। होता क्या है, ये एक्चुअली दो तरह के होते हैं, एक ट्रांसवर्स wave होता है, एक लॉन्जिट्यूडिनल wave होता है। ट्रांसवर्स wave को हम बोलते हैं अनुप्रस्थ तरंगे, अनुप्रस्थ तरंग, और लॉन्जिट्यूडिनल को बोलते हैं हम अनुदैर्ध्य तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग। यही तरंगे आगे चल करके मैकेनिकल wave और, अ, मैकेनिकल wave और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave में डिवाइड हो जाएंगे। तो इसी यहीं से हमारा ये आगे चालू होता है अनुदैर्ध्य तरंग। तो आप बात को समझो, यहाँ पर कि लैम्डा क्या होता है, तरंग दैर्ध्य क्या होता है, वेवलेंथ क्या होता है। तो देखिए ये वाली एक अलग टाइप की तरंग होती है, ये अलग तरीके की तरंग होती है। तो आपको बता दें तरंग क्या होती है, किसी भी सिस्टम में जो डिस्टरबेंस होता है, जो विक्षोभ पैदा होता है, उसे ही तरंग कहते हैं, उसे ही wave कहते हैं। इसको एक छोटे से एग्जांपल से देख लीजिए। जैसे अगर हमारे पास यहाँ पर मान लीजिए कोई तालाब है, तालाब में अगर हम कोई पत्थर फेंकते हैं पानी में तो उसमें क्या होता है, इस तरीके की लहर पैदा होने लगती है। और ये लहर जो पैदा होती है इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को तरंग बोलते हैं, इसी को wave बोलते हैं। तो किसी भी माध्यम में उत्पन्न होने वाले डिस्टरबेंस या विक्षोभ को तरंग कहते हैं या wave कहते हैं। ठीक है, इनकी जो लंबाई होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। और ये तरंगे दो तरीके की होती हैं, एक लॉन्जिट्यूडिनल होता है, एक ट्रांसवर्स होता है। तो ये लॉन्जिट्यूडिनल और ट्रांसवर्स वाले कैसे होते हैं, देखो जैसे मान लीजिए कोई कण है, कोई पार्टिकल है, अभी वो विरामावस्था में है, शांति से बैठा हुआ है यहाँ पर। जैसे हम इसको एनर्जी देंगे, जैसे इसको एनर्जी देंगे या धक्का मारेंगे, कुछ भी करेंगे, तो ये चलना चालू करेगा, आगे बढ़ेगा। तो ये मैटर आगे नहीं जाता, सिर्फ अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करता है। तो ये तो यहीं रहेगा, लेकिन ये वाइब्रेट करता हुआ क्या होगा, यहाँ नीचे आएगा और फिर नीचे के बाद थोड़ा सा ऊपर जाएगा। तो देख रहे हैं, एक बार नीचे आ रहा है, एक बार ऊपर जा रहा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर आएगा। तो यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी तय करता है, ये देखो, इसको बोलते हैं लैम्डा बाई टू, इसका मतलब आधा तरंग दैर्ध्य। फिर यहां से लेकर यहां तक जब आएगा तो इसको भी बोलते हैं लैम्डा बाई टू। लैम्डा आपको हमने बता दिया तरंग दैर्ध्य होते हैं। तो आधा दूरी तय करके आएगी, यहां से यहां आया आधा आया, यहां से लेकर यहां आधा आएगा, ऊपर क्या हो जाएगा, ये ऊपर हो जाएगा लैम्डा। तो ये जो नीचे आता है अरे ऊपर जाता है, इसको क्या बोलते हैं, ये जो ऊपर जा रहा है इसको बोलते हैं श्रृंग, श्रृंग बोलते हैं। और ये वाला जो नीचे आ रहा है इसको बोलते हैं गर्त बोलते हैं। तो देखो फिर श्रृंग, फिर गर्त, फिर ये श्रृंग हो जाएगा, फिर ये श्रृंग हो जाएगा, ये गर्त हो जाएगा, इसको बोलेंगे ये श्रृंग हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, गर्त हो जाएगा। गर्त मतलब नीचे आ रहा है, श्रृंग मतलब ऊपर जा रहा है। तो इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, क्रेस्ट और ट्रफ। तो क्रेस्ट, क्रेस्ट और ट्रफ, तो अब आप इसको बोलिए, हिंदी में बोलेंगे, एक श्रृंग और एक गर्त के बीच की दूरी को एक तरंग दैर्ध्य कहते हैं। एक श्रृंग यहां से लेकर यहां तक एक श्रृंग हो जाएगा आधा, यहां से यहां लेकर क्या होगा, एक गर्त हो जाएगा। तो एक श्रृंग और एक गर्त के बीच की दूरी, ये जो डिस्टेंस है यहां से लेकर यहां तक, वो क्या होगा, एक तरंग दैर्ध्य हो जाएगी, एक लैम्डा हो जाएगा, ठीक है। फिर यहां से लेकर फिर यहां तक, फिर ये लैम्डा हो जाएगा, फिर ये एक तरंग दैर्ध्य हो जाएगी लैम्डा, यहां से लेकर यहां तक फिर एक लैम्डा हो जाएगा, फिर यहां से लेकर फिर यहां देखो हो जाएगा, तो फिर एक लैम्डा हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो ट्रांसवर्स या अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, कैसे चल रही हैं आप बताइए, परपेंडिकुलर चल रही है। कैसे? कोई भी माध्यम होगा, परपेंडिकुलर क्या होता है, परपेंडिकुलर देखिए क्या होता है यहाँ पर। परपेंडिकुलर मतलब ये होता है कि अगर कोई ऐसा है, उसके ऊपर से अगर ऐसे कोई लाइन खींच देती है तो परपेंडिकुलर या लंबवत होता है। इसको कहीं भी देख लीजिए, इसको अगर ऐसे मानोगे तो ये देखो परपेंडिकुलर है, इसको भी अगर ऐसे देखोगे तो ये भी परपेंडिकुलर है, कहीं भी देखोगे लाइन खींच दोगे परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो सवाल पूछता है कि अनुप्रस्थ तरंगों में जो कण होते हैं किस दिशा में गति करते हैं, तो यहाँ नोट कर लीजिए, ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स wave में जो पार्टिकल होते हैं, जो कण होते हैं, वो परपेंडिकुलर गति करते हैं। कैसे करते हैं? परपेंडिकुलर या लंबवत गति करते हैं, लंबवत, लंबवत गति करते हैं, लंबवत गति करते हैं, ठीक। तो आपको समझ में आ गया ट्रांसवर्स wave कौन सी होती है, एक श्रृंग और एक गर्त, एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच, आप यहाँ देख रहे हैं ना, इस तरीके की चलती हैं। तो जैसे आप इस तरीके की तरंगे और कहाँ को देखने को मिलेंगी, जैसे तालाब है, तालाब में आप पत्थर फेंक दीजिए तो उसमें भी लहर ऐसे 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 जाती है, तो पानी में उत्पन्न तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। अगर हम दीवार में कोई रस्सी बांध दें और रस्सी को हम अगर ऐसे अगर मारेंगे तो रस्सी भी क्या होगी, ऐसे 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 गति करेगी, तो वो भी क्या होगी, ट्रांसवर्स हो जाएगी। तो इस तरीके समुद्र में जो तरंगे होते हैं, सुनामी तरंगे, वो भी जो कैसे होती हैं, अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। वो ऐसे नहीं जाती हैं, वो ऐसे ऐसे पानी में जितनी भी तरंगे उत्पन्न होती हैं वो सब क्या होती हैं, ट्रांसवर्स या अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, ठीक है।
तो इसमें जो महत्वपूर्ण बात है वो क्या है कि ट्रांसवर्स wave में जो कण होता है, जो पार्टिकल होता है, किस तरह गति करता है, तो वो लंबवत गति करता है या परपेंडिकुलर। मैंने आपको बना दिया परपेंडिकुलर कैसा होता है या लंबवत कैसा होता है, और इसका फिगर भी देखो यहाँ पर दिख गया है। अब बात करते हैं लॉन्जिट्यूडिनल वेव्स या अनुदैर्ध्य तरंग की बात करते हैं। तो आप देखें इनमें अलग तरीके का है। यहाँ पर देखो क्या है, यहाँ आपको अलग तरीके का फिगर है। यहाँ देख रहे होंगे जो कण है ये थोड़ा पास पास में है। जो पास पास में होते हैं तो इसको बोलते हैं डेंस। डेंस मतलब होता है घना, ठीक। और यहाँ देखेंगे तो थोड़ा दूर दूर होता है ये, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक बहुत दूर दूर है इसके कण, तो इसको बोलते हैं रेयर। क्या बोलते हैं? रेयर। रेयर मतलब विरल, दूर दूर है ये, विरल है, तो इसको बोलते हैं विरल। और घना को बोलते हैं सघन। क्या बोलते हैं? सघन, सघन। फिर देखो यहाँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो कण है देखो एकदम पास पास में आ गए हैं, बिल्कुल पास पास में आ गए हैं। फिर ये एरिया क्या हो जाएगा? फिर ये डेंस हो जाएगा, फिर ये डेंस हो जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, फिर देखें फिर ये नया सिस्टम आ जाता है, फिर ये रेयर हो जाएगा, फिर यहाँ देखेंगे फिर नया आ जाएगा, फिर यहाँ देखो बिल्कुल पास पास में आ गए, यहाँ भी पास पास में आ गए, तो ये हो गया फिर आपका डेंस। तो आपको समझ में आ रहा है कुछ? तो ये, ये इतना क्या हो गया, इतना हो गया लैम्डा बाई टू, मतलब जो वेवलेंथ है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या हो गया, ये भी हो गया लैम्डा बाई टू। तो lambda by two, lambda by two equal to क्या हो जाएगा, लैम्डा हो जाएगा, क्योंकि आधा लैम्डा आधा लैम्डा बराबर लैम्डा, एक वेवलेंथ हो जाएगा। तो क्या बोलेंगे यहाँ पर, एक सघन और एक विरल के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। लेकिन ऐसे तरंग के जो कण होते हैं वो उनमें जो एनर्जी का ट्रांसफर होता है वो किस तरीके गति करते हैं, वो करते हैं पैरेलल करते हैं। पैरेलल मतलब होता है ऐसे, देखो यहाँ क्या है, यहाँ ऊपर नीचे कर रहे थे ऐसे, यहाँ ऊपर नीचे नहीं कर रहे, ऐसे जा रहे हैं। अब आप बताइए, जैसे हम बोल रहे हैं, आवाज करते हैं, तो हमारी आवाज कैसे जाती है, ऐसे जाती है, सीधा जाती है, ऐसे ऐसे जाती है, आप सोच के बताइए। तो sound wave जो होती हैं, ध्वनि तरंगे, ध्वनि तरंगे जो होती हैं, ध्वनि तरंगे लॉन्जिट्यूडिनल वेव्स होती हैं।
तो आपसे यही तो पूछता है कि इसमें से sound wave किस तरीके की तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग है या अनुदैर्ध्य है, लॉन्जिट्यूडिनल है या ट्रांसवर्स wave है। तो बताइए इसमें, इसमें जो पार्टिकल होता है, पार्टिकल होता है, कण होता है, वो कैसे गति करता है? तो यहाँ पर लिखेंगे पर पैरेलल गति करता है। कैसे करता है? पैरेलल, पैरेलल या समानांतर गति करते हैं, समानांतर, समानांतर। इसमें कैसे कर रहे थे? इसमें परपेंडिकुलर कह रहे थे। तो आप इस चीज में फर्क देखना, यही चीज आपसे पूछा जाएगा कि इसमें कण कैसे गति करते हैं। समानांतर का मतलब बिल्कुल ऐसे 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 ऐसे, एक पास में आ जाएगा दूर चला जाएगा, पास में आ जाएगा दूर चला जाएगा, पास में आएगा दूर चला जाएगा। यहाँ क्या होता है? यहाँ परपेंडिकुलर करते हैं। कैसे करते हैं? परपेंडिकुलर या जो है लंबवत गति करते हैं। यहाँ कण जो है लंबवत गति करते हैं, यहाँ पैरेलल या समानांतर करते हैं। तो sound wave या ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे हैं आप बताइए जरा। तो ध्वनि तरंगे एक तरीके की क्या है, अनुदैर्ध्य तरंग होते हैं। अब हम बात करते हैं तो ये इनके संचरण के आधार पर जो आगे बढ़ते हैं ये कण, इनके आधार पर wave या तरंगे दो तरीके की होती हैं। अब इनकी जो प्रकृति है, नेचर है, उसके आधार पर तरंगे दो तरीके की होती हैं। एक को बोलते हैं मैकेनिकल wave और एक को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave. तो इसको आप नोट करिए, फिर इसके आगे करते हैं। देखिए हम लोग अभी आप पढ़ चुके हैं कि इसमें ट्रांसवर्स wave और लॉन्जिट्यूडनल wave, लेकिन अब इनके नेचर के आधार पर, इनके स्वभाव के आधार पर wave दो तरीके की होती हैं, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या मैकेनिकल वेव्स। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम विद्युत चुंबकीय तरंगे। क्या बोलते हैं? विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो यहाँ पर नोट करो आप, विद्युत चुंबकीय तरंग, और इसको बोलते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगे। अब ये होती क्या है, इसको समझने की जरूरत है। विद्युत चुंबकीय तरंगे, और इसको क्या बोलते हैं? यांत्रिक तरंगे बोलते हैं, यांत्रिक मैकेनिकल wave. ठीक है, तो पहले इसमें डिफरेंस समझेंगे। Electromagnetic waves are wave that can travel through empty spaces, they do not require a medium.
इसका मतलब विद्युत चुंबकीय तरंगे जो है, विद्युत चुंबकीय तरंगों को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मतलब इसको do not require a medium, माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। माध्यम मतलब होता है कि कोई लिक्विड, सॉलिड या गैस की जरूरत नहीं पड़ती है, कहीं भी ये ट्रेवल कर जाएंगे, कहीं भी एक जगह से दूसरी जगह चले जाएंगे। और लेकिन यांत्रिक तरंगे क्या होते हैं? Mechanical waves are wave that must travel through some form of matter to carry their energy. तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि इसके लिए मीडियम की जरूरत पड़ती है, माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। तो पहला डिफरेंस है कि यहाँ माध्यम की आवश्यकता नहीं है, माध्यम की आवश्यकता यहाँ पर देखिए आप लिखिए, यहाँ माध्यम की आवश्यकता नहीं है, माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। कहाँ पर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave में आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन यहाँ पर क्या होते हैं? माध्यम की आवश्यकता होती है। तो ये डिफरेंस है, माध्यम की आवश्यकता होती है, इसका मतलब या तो ये सॉलिड में जाएंगे, या तो गैस में जाएंगे, या तो लिक्विड में जाएंगे। कभी भी वैक्यूम में या निर्वात में यांत्रिक तरंगे एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाते। इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है, जैसे आप देखते हैं हम स्पेस में जाते हैं या चांद पर जाते हैं तो वहां पर हम एक दूसरे से बात नहीं कर पाते हैं जैसे धरती पे करते हैं, क्योंकि धरती पर क्या है, धरती पर माध्यम है, मीडियम होता है, तो वहां पर हम आराम से बात कर लेते हैं यहाँ पर, लेकिन वहां नहीं कर पाते। तो वहां पर बात करने के लिए, चांद पर बात करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम वायरलेस कहते हैं। ठीक है, तो अभी हम बाद में और इसको पढ़ने वाले हैं। तो पहला फर्क समझिए आप कि यहाँ पर जो तरंगे होती हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होती है, और यहाँ पर माध्यम की आवश्यकता पड़ती है या होती है। ठीक है, तो यहाँ पर इस बात को ध्यान देना पहला डिफरेंस है। दूसरा है electromagnetic waves are transverse wave. Transverse waves हम लोगों ने पढ़ा है अभी कि ट्रांसवर्स वेव्स किस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पर जाती हैं। जैसे मान लो ये ऐसे है, ऐसे है, एक क्रेस्ट एक ट्रफ के बीच की दूरी को एक लैम्डा कहते हैं, और ये परपेंडिकुलर या लंबवत गति करते हैं तो ट्रांसवर्स वेव्स हो जाती हैं। यहाँ क्या है कि the matter that carries wave called the medium and includes matter such as air, water, rock, metal. मतलब ये सॉलिड, लिक्विड और गैस की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? Solid, liquid, gas. या तो लिक्विड में चलेंगे, या तो रॉक सॉलिड होगा, चट्टान होगा, एयर गैस होगा, मेटल क्या है, सॉलिड होगा, तो इनमें चलेंगे। Mechanical waves can be either transverse और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। जो यांत्रिक तरंगे हैं वो दोनों हो सकती हैं, या तो मतलब ट्रांसवर्स भी हो सकती हैं, या तो आपका इस तरीके से भी चल सकती हैं जैसे हमने उस समय दिखा था, और या जो है लॉन्गिट्यूडनल तरीके से चल सकती हैं। जैसे आपने देखा यहाँ बहुत सारे सघन सघन हो जाते हैं, यहाँ दूर दूर चले जाते हैं, यहाँ फिर पास पास में आ जाते हैं, फिर दूर दूर में हो जाते हैं। तो ये लॉन्जिट्यूडनल वेव्स की पहचान होती है। तो ये तरंगे मैकेनिकल wave लॉन्जिट्यूडनल भी हो सकती है और ट्रांसवर्स भी हो सकती हैं, लेकिन ये क्या होती हैं, केवल ट्रांसवर्स wave या अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। बात समझ में आ गई? तो ये आप इतना देखा आपने। फिर अगली बात करते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम का मतलब होता है जो उनके वेव्स तरंगे होती हैं, जितने एरिया में वो फैले होती हैं उसी को स्पेक्ट्रम कहते हैं। इसमें कौन कौन सी तरंगे आते हैं, कौन कौन सी तरंगे? गामा रेज, गामा तरंगे, एक्स रेज या एक्स किरण, यूवी लाइट या अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, विजिबल लाइट या दृश्य प्रकाश, I R, I R का मतलब होता है इंफ्रारेड रेडिएशन, इंफ्रारेड तो इसको बोलते हैं इंफ्रारेड। इसको हम अभी डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। तो वेव्स, माइक्रोवेव्स जिसको हम सूक्ष्म तरंगे कहते हैं, सूक्ष्म तरंगे, ये जो है आपकी कौन सी तरंगे हैं, ये है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। और रेडियो वेव्स या रेडियो तरंगे, तो इतनी सारी तरंगों को मिला देते हैं तो हम कौन सी तरंगों की कैटेगरी में डाल देते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ठीक है, यहाँ पर क्या है इसके एग्जाम्पल, यहाँ पर इसके क्या है एग्जाम्पल कि in a given medium the speed of wave is constant, waves travel very quickly through solids. अगर आपसे पूछा जाए तरंगे जो है सबसे ज्यादा किसमें बहुत तेजी से जाते हैं, तो सबसे तेजी से सबसे ज्यादा स्पीड ठोस में होती है, सॉलिड में होती है। लेस क्विकली थ्रू लिक्विड, फिर उसके बाद द्रव या लिक्विड्स में जाती हैं, और सबसे कम स्पीड किसमें होती है, गैस में होती है। ठीक है, तो जो मैकेनिकल वेव्स है सबसे ज्यादा स्पीड किसमें होती है, सॉलिड में होता है, फिर उसके बाद किसमें होता है, लिक्विड्स या तरल में होता है, और सबसे कम स्पीड किसमें होता है, गैस में होता है। इसको भी हम लोग अभी आगे पढ़ने वाले हैं, तो ये बात आप यहाँ पर देख लीजिए। ठीक है, तो electromagnetic wave travel through space at the speed of light. Space का मतलब हो गया वैक्यूम। क्या हो गया, वैक्यूम। वैक्यूम का मतलब होता है निर्वात, जहां पर हवा नहीं होती है वहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave किसकी स्पीड से चलता है, स्पीड ऑफ लाइट। तो स्पीड ऑफ लाइट कितना होता है, तो three into ten to power eight metre per second. तो ये हमारे प्रकाश की चाल होती है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, जो कि एक प्रकार की क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो अगर पूछा जाए प्रकाश या लाइट किस प्रकार की तरंग है, मैकेनिकल wave है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave है तो बोलेंगे वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave है, क्योंकि वो किसी भी माध्यम में जा सकती है और उसको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती, यहाँ तक कि वो वैक्यूम या निर्वात में भी चल सकती है। तो निर्वात में sound, ये आपका प्रकाश या लाइट की स्पीड कितना होता है, three into ten to power eight metre per second. तो आपको फर्क समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और मैकेनिकल वेव्स या यांत्रिक तरंग और विद्युत चुम्बकीय तरंग में क्या फर्क होता है। इसके बाद हम पहले पढ़ेंगे मैकेनिकल वेव्स, उसके पढ़े बाद पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। दोनों में डिफरेंस समझेंगे और दोनों तरंगों को अलग-अलग तरीके से एक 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 करके पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें इसमें आपके क्लियर होने वाली हैं। तो हम फिर देखते हैं मैकेनिकल वेव्स। क्या देखते हैं यहाँ पर? मैकेनिकल वेव्स देखते हैं। तो ठीक है, तो मैकेनिकल वेव्स के बारे में आगे देखते हैं कि मैकेनिकल वेव्स जो है कितने टाइप्स के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। तो आप देखो यहाँ पर मैकेनिकल वेव्स या यांत्रिक तरंगे, मैकेनिकल wave पहले इसको करेंगे, उसके बाद हम लोग तो मैकेनिकल wave तीन तरीके के होती हैं। इसको आप लोग, पहला है ऑडिबल, ऑडिबल वेव्स या इसको हम बोलते हैं श्रव्य तरंगे। क्या बोलते हैं? श्रव्य तरंगे। दूसरा होता है हमारा अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक वेव्स या इसको बोलते हैं पराश्रव्य तरंगे, पराश्रव्य तरंगे। तीसरे नंबर पे आते हैं इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक wave या इसको बोलते हैं हम अब अवश्रव्य तरंगे, अवश्रव्य तरंगे। तीन तरह के तरंगे हैं हमारे और तीनों ये कौन सी wave है? मैकेनिकल wave. इसका मतलब इनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करने के लिए, जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता पड़ेगी। इसके पहले जो हमने देखा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave, उसमें एक्सरेज, गामा रेज और आपका यूवी लाइट, रेड लाइट, जितनी भी लाइट होते हैं, IR, infrared radiation, microwave, radio wave, उसको हम इनके बाद पढ़ेंगे। तो पहले हम अभी क्या करने जा रहे हैं, मैकेनिकल वेव्स, जिसमें तीन नाम आते हैं, ऑडिबल wave, श्रव्य तरंगे, अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक। तो अब आप इसमें समझें ध्यान से कि अभी फिर वापस हम वहीं पर आते हैं जो हमने देखा था फ्रिक्वेंसी, इनकी फ्रिक्वेंसी रेंज कितनी होती है। तो देखिए श्रव्य तरंगे कितनी होती हैं, बीस हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से बीस हजार, बीस हजार हर्ट्ज वाले जो तरंगे होती हैं उसको हम श्रव्य तरंगे कहते हैं। इसका मतलब हमारा कान इनको सुन सकता है आसानी से।
तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज वाली तरंगों को हमारा कान सुन सकता है, इसलिए इसको ऑडिबल wave या श्रव्य तरंगे कहते हैं। अल्ट्रासोनिक क्या होती है? अल्ट्रासोनिक का जो रेंज है वो बीस हजार, बीस हजार से क्या होती है? बीस हजार से ज्यादा होती है, बीस हजार से ज्यादा होती है। और इंफ्रासोनिक जो वेव्स होती हैं उसका बीस हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से कम होती हैं, बीस हर्ट्ज से कम होती हैं। तो तीन तरीके के तरंगे हो गए, क्योंकि ये एक तरीके के sound wave है और sound वेव्स होते हैं उसको ट्रेवल करने के लिए, उसको एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। और माध्यम में तीन ही माध्यम होते हैं, या तो ठोस होता है, या तो लिक्विड होता है, द्रव होता है, या तो गैस होता है। ठीक है, तो इनको हम बारी बारी से अब इसको करेंगे। तो ऑडिबल रेंज में क्या आता है? हमारा sound आता है। तो फिर अगले हेडिंग हम जो है करने वाले हैं इसमें sound. ठीक है बेटा, तो हम लोगों ने अभी इतना किया, तो इसको हम जो है डिटेल में नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तब तक जो हमने यहाँ पर किया है उसको आप देखिए, आप उसको, और उस पर अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो उसको हमें बताइए और कमेंट भी करिए, बताइए कि उसमें कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। और ये जो चीज़ें हैं इसको फिर हम अगली क्लास में करेंगे। Thank you.